नमस्कार, मैं हूँ श्रेया और आप मेरे साथ देख रहे हैं Indian Home Diy. holi आने वाली है और मैं आपके लिए लेके आई हूँ प्यारे से गुलाल जो बिल्कुल ऑर्गेनिक हैं और घर में रखे हुए सामान से बन जाएंगे। बनने में लगेगा एक घंटा, लेकिन सूखने में आधा दिन लग सकता है। गुलाबी गुलाल और पीला गुलाल। करना क्या है, गर्म पानी चाहिए, एक कटा हुआ वेजिटेबल जो मैंने सुखा के रखा, आप केला भी काम में ले सकते हैं, एक मसाला चाहिए, हाँ कौन से हैं आप गेस कीजिएगा, और उसमें हम पानी डाल देंगे ताकि वो अपना रंग छोड़ दे। वाह क्या रंग है भाई, और खुशबू भी छोड़ दें अपनी, यानी रंग और खुशबू से भरे हुए आपके पास गुलाल बनने वाले हैं। आ, आप अपने खर्च के हिसाब से ज़्यादा बना लीजिएगा। मैंने ये थोड़ा बनाया है क्योंकि मैंने पहले बना के रख लिए थे और अब फिर मुझे लगा ये बेहद अच्छे हैं तो मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर करूं। दस से पंद्रह मिनट ढक के रख दीजिए ताकि अच्छे से अपना कलर छोड़ दें। और अब क्या करना है, चलनी लेके छान लीजिए ताकि इसमें सिर्फ पानी आ जाए रंग के साथ में। और दोनों में से इस तरह से निकालने के बाद आप चाहें तो ज़्यादा भी बना सकते हैं। जैसे मैं आपको आइडिया देती हूँ कि आप कोई हरी वेजिटेबल ले सकते हैं, जैसे पुदीना, और उससे भी बना सकते हैं उसके रंग से। अब इसके अंदर हमने मिला दी है एक मैजिक चीज़, यानी हमें एक रंग बनाने के लिए सिर्फ दो ही चीज़ें चाहिए और ये मैजिक चीज़ हम सबके घरों में होती है, सबके यानी सबके घरों में। आप थोड़ा गेस कीजिए कि ये क्या है और इस बीच मुझे मिक्स करते हुए देखें। इतना खूबसूरत फिरोजा पिंक आपने कभी देखा है? नहीं ना यार, ये लिपस्टिक हो तो कितना सुंदर लगेगा, है ना। बहुत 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 सुंदर रंग बन के आया है। और ये जो है ये बिल्कुल सही है, हल्दी है, बेहद सुंदर हल्दी का कलर निकल के आया। यानी कि अगर आप होली का रंग जो है हल्दी से बना हुआ लगाते हैं तो आप इमेजिन कीजिए कि आपके स्किन डैमेज होना तो बहुत दूर, पर आपको प्रोटेक्ट भी करेगी मौसम से और सन से भी। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करने के बाद में सीरियसली ये पिंक बहुत सुंदर है ना। अब मैं दिखा देती हूँ पाउडर आपको। 330 ग्राम्स है, 330 रुपीज़ का, सॉरी 400 ग्राम, यानी कि बहुत कॉस्टली नहीं है। और जो बाज़ार में रंग मिल रहे हैं सिंथेटिक, उनसे तो काफ़ी सस्ता पड़ेगा आपको। और पाउडर है, आप चाहें तो बहुत अच्छा पाउडर यूज़ सकते हैं, बेबी पाउडर ले सकते हैं, जो आपका मन करे। और बस आप इसे एक पन्नी के ऊपर या प्लास्टिक बैग के ऊपर स्प्रेड कर दीजिएगा। छाया में कीजिएगा, बंद जगह पे कीजिएगा ताकि इसके ऊपर डस्ट ना आए। वाह, पीला बेहद खूबसूरत है। और चलिए अब देख लेते हैं पिंक को।
पिंक कह रहा है मैं पीले से ज़्यादा खूबसूरत हूँ। आप लस्ट देखिए, खूबसूरती देखिए, यानी कि अगर आप गीला रंग भी लगाना चाहते हैं तो सच मानिए बेहद कूल है और स्किन के लिए बहुत अच्छा है। जब मैंने स्प्रेड कर रही थी तो मैं सोची थी कि क्यों ना इन्हें फेस पैक की जैसे मैं लगा के देखूँ कि क्या रिजल्ट्स आते हैं, क्योंकि इसमें तो ऐसा कुछ भी नहीं है जो डैमेज करे। और ये है एक दिन सूखने के बाद में मैंने छाया में सुखाया है और ये सूख चुके थे, पर मैंने सुबह ट्राई किया ऑलमोस्ट बारह घंटे के बाद में, और ये एकदम ऐसे निकला जैसे पापड़ निकलते हैं ना, <laughs> बिल्कुल वैसे निकला है। बेहद खूबसूरत सी डिज़ाइन बन गई है और बहुत ही फ्लेक्सिबल है। इसका रीज़न ये हो सकता है कि फ्रूट स्टार्च उसके अंदर, सॉरी वेजिटेबल स्टार्च उसमें है। हल्दी वाला थोड़ा क्रिस्पी करके निकला है जैसा आप देख रहे हैं। और ये दोनों निकल के आ गए हमारे पास में सूखे हुए जो है गुलाल। दोनों को उनकी अलग-अलग कटोरियों में डाल लेते हैं। ये देखिए इस तरह से मुड़ रहा है, थोड़ा सा गुलाब की पत्तियों के जैसे या थोड़ा सा सॉफ्ट जैसे है। और अब बारी है, चाहे तो आप इस तरह से चम्मच से कर लें, पर मुझे लगता है कि मिक्सी में डाल के पीसना ज़्यादा कन्वीनियंट होगा। देखिए ऐसे मैं दिखा देती हूँ, वाह बहुत सुंदर है, मतलब सीरियसली सुंदर है ना। कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि हाँ श्रेया सच में सुंदर है। तो चलिए मिक्सी में डालते हैं और मिक्सी में पीस लेते हैं। हल्दी से कंपैरिजन मैंने करके दिखाया और पहले मैं डाल रही हूँ ये गुलाबी। जानते हैं आप ये किससे बना है? हाँ, ये चुकंदर यानी बीट रूट के रस में मैंने इसको मिक्स किया। कितना सुंदर है। और अब बना लेते हैं हल्दी वाला, और इसको भी मैं पीस के आपको दिखा देती हूँ। तो कैसे लगे आपको holi ke rang? हैप्पी होली और हेल्दी होली और सेफ होली। इन रंगों को अपने को लगाइए और जिन्हें आप प्यार करते हैं, अपने परिवार के सदस्य हैं, अपने दोस्तों, उनको लगाइए। बेहद खूबसूरत दोनों रंग हैं। गिफ्ट में बना के दीजिए या जैसे आपका मन करे यूज़ किए। हैप्पी होली, अपना ध्यान रखिए, सुंदर लगे, स्वस्थ रहें। मैं जल्दी मिलूंगी नई वीडियोस के साथ। तब तक टेक केयर, बाय।